प्यारे M L T परिवार के सदस्यों, आज मैं आपके अनुरोध से लाया हूँ एक नया टॉपिक जिसका नाम है Colorimeters, Photometers और Spectrophotometers. आपको पता है ये सारे एकदम महत्वपूर्ण मशीन्स हैं और लगभग Clinical Laboratory के सारे सेक्शन में इनका कहीं ना कहीं वापर होता है। इतना ही नहीं तो आजकल के सारे ऑटोमेटिक मशीन के ये एक इंटीग्रल यानी कि अंदर के महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स है। Colorimeters सिर्फ रंगीन द्रव्य का मापन करते हैं और Photometer और Spectrophotometers रंगीन द्रव्य, पंकिल द्रव्य, टर्बिड द्रव्य और कलरलेस द्रव्य का भी मापन करते हैं। और Photometer और Spectrophotometer में क्या डिफरेंस है? तो ये डिफरेंस है कि Photometer से भी ज़्यादा Spectrophotometers एकदम एक्यूरेट है। ये रंगीन द्रव्यों का मापन क्यों करना है? आपने मेरा वीडियो देखा ही होगा जो मैंने डायग्नोस्टिक किट पर बनाया हुआ है। अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देखिए, तो आपको पता चले कि एक टेस्ट में आप जब भी ये प्रोसीजर यूज़ करते हैं जहाँ पर टेस्ट होता है, स्टैंडर्ड होता है और रिएजेंट्स ऐड करने के बाद में उसमें जब भी आप सैंपल्स सीरम और प्लाज्मा और स्टैंडर्ड डालते हैं तो रंगीन कलर आता है। तो उसका जब आप मापन करते हैं तो वो मापन होता है ऑप्टिकल डेंसिटी में। जैसे कि टेस्ट का वैल्यू अगर ग्लूकोज के लिए zero point two hundred optical density है और स्टैंडर्ड के लिए zero point one hundred optical density है, तो जो बियर्स का फार्मूला यूज करते हैं जिसमें optical density of test divided by optical density of standard multiplied by one hundred, जो स्टैंडर्ड का कॉन्सेंट्रेशन है, उससे आपको पता चलता है कि टेस्ट का ग्लूकोज का वैल्यू है दो सौ मिलीग्राम परसेंट। तो खून में जो भी कंपोनेंट्स है जैसे कि glucose, urea, uric acid, creatinine और अलग अलग तरीके के enzymes S G O T, S G P T, ये सारे आप इनका सारे का मापन आप कर सकते हैं Photometer और स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक के जरिए। तो ये मशीन्स कौन से सिद्धांत पर निर्भरित है?
तो ये मशीन्स बियर और लैम्बर्ट्स के नियम पर निर्भरित है। तो आगे बढ़ने के पहले मैं आपको एक बताऊं कि लाइट का जो हम जिक्र कर रहे हैं उसका यूनिट है नैनोमीटर्स, और एक nanometer ten raise to nine metre के बराबर होता है। और एग्जाम्पल के तौर पर, उदाहरण के तौर पर हमने लिया है सीरम और प्लाज्मा यूरिया का एग्जाम्पल। तो बियर्स लॉ का सिद्धांत क्या है? बियर्स लॉ का सिद्धांत ये है कि ऑप्टिकल डेंसिटी समानुपातिक proportionate to concentration of the component, की जो कंपोनेंट सीरम या प्लाज्मा में है। जैसे कि आपने मापा zero point one fifty optical density urea का एक सैंपल का, और दूसरे सैंपल का होगा ज़ीरो पॉइंट थ्री हंड्रेड। तो इसका मतलब ये है कि पहले सैंपल से दूसरे सैंपल का कॉन्सेंट्रेशन नियरली डबल है, लगभग एग्जैक्टली डबल है। और लैम्बर्ट्स सिद्धांत क्या है? लैम्बर्ट सिद्धांत ये है कि ऑप्टिकल डेंसिटी समानुपातिक होती है जिस मार्ग से लाइट संक्रमण करता है, मतलब जो ट्यूब का व्यास है, डायमीटर, वो डायमीटर से प्रोपोर्शनेट होता है ऑप्टिकल डेंसिटी का वैल्यू। तो एक चीज़ ध्यान में रखिए कि सभी ट्यूब्स जिनको क्यूवेट्स कहते हैं उनका डायमीटर एग्जैक्टली सेम रहता है। इसके लिए लैम्बर्ट्स लॉ का एक्चुअली वापर यहाँ पे नहीं होता है। और बियर्स लॉ से जो फॉर्मूला मिलता है वो फॉर्मूला है optical density of test divided by optical density of standard multiplied by concentration of the standard. अगले बार हम उसके डेरिवेशन की चर्चा करेंगे, ठीक है। इनके बेसिक कंपोनेंट्स क्या है? पहले तो component number one light source bulb, उसके बाद में second component slit, third component एक फिल्टर, चौथा कंपोनेंट है क्यूवेट, पांचवा कंपोनेंट है Photo cells और छठा कंपोनेंट है माइक्रोमीटर, मीटर रीडिंग के लिए।
तो अब चलिए देखते हैं कि हर एक कंपोनेंट यानी कि घटक का कार्य क्या है। कंपोनेंट एक, प्रकाश देने वाला bulb. Tungsten lamp visible spectrum देता है जो लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा है, जैसे सात रंग का बना हुआ। अगर अल्ट्रावायलेट लाइट और इंफ्रारेड लाइट की जरूरत है तो ड्यूटेरियम डिस्चार्ज या हैलोजन लैंप की जरूरत होती है। कंपोनेंट नंबर दो, स्लिट। स्लिट का कार्य यह है कि लैंप से जो विस्तृत प्रकाश मिल रहा है उसमें से एक हिस्सा सीधा फिल्टर पर पास करे। कंपोनेंट नंबर तीन, फिल्टर। फिल्टर का कार्य क्या है? फिल्टर का कार्य यह है कि उसके वेवलेंथ के अनुसार लाइट पास करे। जैसे चार सौ पचहत्तर नंबर का फिल्टर नीले रंग का बीस से तीस नैनोमीटर का लाइट पास करता है और पाँच सौ बीस पाँच सौ बीस नंबर का फिल्टर हरे रंग का लाइट पास करता है एक छोटे विड्थ के साथ, जैसे बीस से तीस नैनोमीटर्स। कंपोनेंट नंबर चार, क्यूवेट। क्यूवेट में ऑप्टिकल डेंसिटी रीडिंग के लिए द्राव्य रखने का कार्य है और इसमें से फिल्टर से आई हुई लाइट पास होती है। फिर द्राव्य के घनता के अनुसार लाइट का द्राव्य में शोषण होता है और बाकी लाइट पांचवें कंपोनेंट पर जाते हैं और वो है Photo cells. कंपोनेंट नंबर पाँच, Photo cells प्रकाश संवेदनशील लाइट सेंसिटिव मटेरियल से बनते हैं, जैसे कि सेलेनियम या कैडमियम। जैसे ही क्यूवेट से निकली हुई लाइट इस पर भिड़ती है तो लाइट एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तित होती है और कंपोनेंट नंबर छः जो है मीटर, उस पर रीडिंग आता है। और जानकारी के लिए आप हमारा मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी का पुस्तक पढ़िए। परसेंट ट्रांसमिटेंस कन्वर्जन जो कन्वर्ट होता है ऑप्टिकल डेंसिटी में, उसका फॉर्मूला है माइनस लॉग टी। क्यूवेट्स के बारे में मैं आपको थोड़ी और जानकारी देना चाहता हूँ, वो एकदम महत्वपूर्ण है। जो क्यूवेट्स होते हैं वो ऑर्डिनरी टेस्ट ट्यूब्स नहीं होते हैं, वो ऑप्टिकली मैच्ड क्यूवेट्स रहते हैं। मीन्स अगर छः क्यूवेट्स होंगे तो सभी का डायमीटर और लाइट ट्रांसमिट करने का तरीका एग्जैक्ट सेम होता है। दूसरी बात यह है कि आजकल के सारे मॉडर्न इक्विपमेंट्स में, सेमी और फुल्ली ऑटोमेटेड मशीन्स में Photo cells यूज़ होते हैं, वो क्यूवेट्स ही है, मगर वो क्यूवेट्स एकदम हाईली स्पेसिफिक कि वो टेम्परेचर भी मेंटेन करते हैं, जैसे पच्चीस डिग्रीज, तीस डिग्रीज और सैंतीस डिग्रीज, जो रेट ऑफ रिएक्शन के लिए काम आते हैं। इसके बारे में हमारा बुक ज़रूर पढ़िए। और आखिर में आपको इंस्ट्रूमेंट के केयर और मेंटेनेंस के बारे में मालूमात होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये सारे जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं और अगर आपने उनका अच्छी तरह से ख्याल नहीं किया तो आपका नुकसान है उसमें और आपके ओनर का तो बहुत ही नुकसान है। तो केयर और मेंटेनेंस के बारे में Photometer के लिए कैसे आप करते हैं केयर और मेंटेनेंस, वो ज़रा देखिए। पहली तो बात यह है कि जब इंस्ट्रूमेंट यूज़ में न हो तो आप जब काम ख़त्म करते हैं तो ये ज़रूर देखें कि ये मशीन आप एक अच्छी कवर से ढक रहे हैं। दूसरी बात क्या है कि जब भी ये मशीन आप ऑपरेट करेंगे तो ये ज़रूर देखिए कि क्यूवेट्स पानी से भरे हुए उधर मशीन के अंदर है कि नहीं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर क्यूवेट पानी से भरा हुआ नहीं होगा और क्यूवेट ही नहीं होगा मशीन में, और आप अगर मशीन चालू करेंगे तो वो एकदम स्ट्रॉन्ग लाइट डायरेक्ट आपके Photo cell पे जाके Photo cell डैमेज हो सकते हैं और Photo cells बहुत ही एक्सपेंसिव होते हैं मेरे दोस्तों, ठीक है। और तीसरी बात क्या है कि आप मेंटेनेंस का इसका ज़रूर ख्याल रखिए, वो आपके बॉस बता देंगे, और आप अगर ओनर हैं तो ये मशीन के मेंटेनेंस के बारे में बार बार देखते रहिए। ओके, नेक्स्ट टाइम मैं Photometer के ऑपरेशन के बारे में, मीन्स वो कैसे यूज़ करते हैं एक्चुअली, उसके बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो आज के लिए और आपने जो भी कुछ सुना है तो उसके बारे में आप ज़रूर लिखिए, आपके प्रश्न कुछ होंगे तो पूछिए, और हमारा ये चैनल है वो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वो बेल बटन दबाइए तो आपको पता चले कि नया वीडियो कौन सा आ रहा है। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय।